धागा को आगे कीजिएगा और ये 3 फंदा 1, 2, 3, 3 फंदा उल्टा बुनाई करेंगे धागा को पीछे ले जाएंगे अब देखे 1, 2, और ये 3, 3 फंदा को देखे बैक साइड से नीचे से 1 बार बुनाई किया और इसे स्लिप नहीं करेंगे धागा को आप आगे लाएंगे और ये दूसरी बार बुनाई करेंगे जब आगे लाएंगे न तो ये फंदा यहां और बन जाएगा और फिर बुनाई करेंगे तो देखे ये 3 फंदे से टोटल हमारे 3 फंदे बन गे 1, 2, 3